मित्रों नमस्कार, मैं हूँ आपका दोस्त dr_anil_agarwal। आज हम बात करेंगे patchy_beard की। beard मतलब दाढ़ी। ये जो दाढ़ी आती है ये जब पूरी भरी हुई होती है तो बहुत सुंदर लगती है, लेकिन कुछ लोगों को दाढ़ी पूरी नहीं आती है, जिसके अंदर कईयों को यहाँ से पैच बना हुआ होता है, कईयों यहाँ बाल नहीं होते हैं, कईयों के यहाँ तक बाल होते हैं, फिर यहाँ बाल नहीं होते हैं, यहाँ बाल नहीं होते हैं, कईयों को मतलब अजीब तरह की दाढ़ी लोगों को देखने को मिलती है। हालाँकि अधिकतर लोगों के तो सारी पूरी दाढ़ी होती है, लेकिन जिन बेचारों की पूरी दाढ़ी नहीं होती है उन्हें बड़ी शर्म लगती है। हालाँकि कोई उनकी तरफ ध्यान भी नहीं देता है, लेकिन उन्हें ही लगता है कि उनकी दाढ़ी जो कम है ये एक बहुत बड़ा उनके लिए लैक्यूना है, उनके लिए कभी शाप है। तो आज मेरे से कई लोग पूछते रहते हैं कि भाई इसके ऊपर भी कभी कोई वीडियो बनाओ, तो मैंने फिर आज सोचा कि इसके ऊपर एक वीडियो बनाता हूँ। तो सबसे पहले जो दाढ़ी के अंदर के बाल जो कम हो जाते हैं, यहाँ से वे, यहाँ से वे, कईयों को गोल गोल निशान जैसे हो जाते हैं कम, जिसको हम एलोपेसिया बोलते हैं। और इस सारी दाढ़ी के अंदर जो कम होते हैं या कुछ भी, तो इसका टेक्निकल नाम एलोपेसिया बार्बी भी बोलते हैं। तो इसके अंदर जो सबसे पहले जो साधारण कारण हो सकते हैं, मैं पहले सबसे पहले वो बताता हूँ आपको। जैसे नंबर एक, कोई दाढ़ी वाली जगहों के अंदर अगर किसी तरह की एलर्जी हो तो उसकी वजह से ही बाल गिर जाते हैं। कुछ लोगों को अगर यहाँ पर कोई इन्फेक्शन हो, फंगल इन्फेक्शन हो या एक्जिमा हो या सोराइसिस हो, उसकी वजह से भी बाल निकल जाते हैं और ये patchy_beard बन जाती है। इसके बाद कारण होता है कि अगर कोई आदमी बहुत लंबे समय तक बीमार रहा हो तो उसके भी दाढ़ी के बाल कम हो जाते हैं। वैसे तो साधारणतः सिर के बाल कम होते हैं, लेकिन दाढ़ी के बाल भी कम हो सकते हैं। उसके बाद अगर किसी को बहुत मेंटल स्ट्रेस रहता हो, फिजिकल स्ट्रेस हो, उसके वजह से भी देखा गया है कि कुछ लोगों के दाढ़ी के बाल कम हो जाते हैं। जिन लोगों को ऑटो इम्यून कोई डिसऑर्डर हो, उसकी वजह से भी दाढ़ी के बाल कम हो सकते हैं। ऑटो इम्यून डिसऑर्डर का मतलब होता है कि जब हमारे शरीर का डिफेंस मैकेनिज्म, हमारे ये जो यहाँ हेयर फॉलिकल्स होते हैं, वो हेयर फॉलिकल्स को ही खाना शुरू कर देता है या उनको डिस्ट्रॉय करना शुरू कर देता है, जिसकी वजह से यहाँ बाल कम हो जाते हैं। तो ऐसे लोगों को देखा जाएगा कि उनकी फैमिली के अंदर या उनके रिश्तेदारी के अंदर कुछ लोगों को type one, type, type one diabetes हो सकती है, किसी को सोराइसिस हो सकता है, किसी को ल्यूपस हो सकता है। ये सारी ऑटो इम्यून डिसीज ही होती हैं और उसी की वजह से हो सकता है उसको भी ऑटो इम्यून डिसीज आई हो। या इसको हम जेनेटिक्स भी कह सकते हैं कि कुछ लोगों के अंदर अगर जेनेटिकली कोई डिफेक्ट है तो उसके घर के अंदर जितने भी मेल लोग होंगे, मतलब उसके भाई होंगे, पिता होंगे, चाचा होंगे, उन सबकी ही दाढ़ी कम आएगी, जिसे हम जेनेटिक डिफेक्ट भी कह सकते हैं। अब इसके अंदर से हम किस किस को ठीक कर सकते हैं, मैं उसके बारे में आपको बताता हूँ। जो मैंने शुरू के कारण बताए थे कि एलर्जी है, एक्जिमा है, फंगल इन्फेक्शन है, सोराइसिस है, जिसका इलाज हम बहुत आसानी से जो है होम्योपैथिक दवाइयों के द्वारा कर सकते हैं, जिसके अंदर हम साधारणतः एसिड फ्लोरिकम है, नेट्रम्यूर है, फास्फोरस है, सिफलाइनम है, थूजा है, इस तरह की दवाइयाँ हैं जिनको हम रोगी के अनुसार चयन करके दे सकते हैं और ये उनके बाल दोबारा से आ जाते हैं। और लगाने के लिए भी जिस तरह कैंथेरिस है, थूजा टिंचर है, जबरंडी है, उनको लेकिन डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही लगाना है, अपने आप मर्ज़ी से कोई ना लगाए इनको, क्योंकि वो डॉक्टर ही बता पाएगा कि ये लगाना है तो किस रोगी को कौन सा टिंचर लगाना है। ये नहीं कि बस जिसका जो दिल किया वो वाला टिंचर वो बाज़ार से खरीद लाया, जहाँ से पता लगा और उसने लगाना शुरू कर दे, ऐसा ना करे, क्योंकि इसके अंदर तेल में मिलाकर भी लगाया जाता है और उसकी रेशो डॉक्टर ही अच्छे से बता सकता है कि कितनी होनी चाहिए। और ऑटोइम्यून डिसऑर्डर की वजह से अगर ये patchy_beard हो रही है तो उसके अंदर बिल्कुल क्लासिकल होम्योपैथी इसकी कोई क्लासिकल दवाई ढूंढ कर देगा तो वो ये ठीक होने की संभावना काफ़ी हो जाती है, अन्यथा ये ठीक नहीं होगी। फिर आपको कॉस्मेटिक्स का ही थोड़ा बहुत सहारा लेना पड़ेगा या अपने बार्बर का सहारा लेना पड़ेगा, वो इसको ठीक कर पाएगा। लेकिन होम्योपैथी के अंदर इसके अंदर ये जो patchy_beard होती है जिसके अंदर इस तरह से बाल उड़ जाते हैं, तो वो काफ़ी कुछ 50-60% लोगों के तो आ ही जाते हैं। तो इसलिए बहुत ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है, कोई एक अच्छा सा होम्योपैथिक डॉक्टर ढूंढें, उससे अपना इलाज कराएँ तो वो आपकी ये समस्या हल हो जाएगी। धन्यवाद दोस्तों।